अस्सलाम अलेकुम फ्रेंट्स एद मुबारफ हो जैसे के एद का सीजन है माशाला अयूब सहाब ने बिल्कुल नई दिशाद मुझसे ट्राइ कराए है चिकन बिर्यानी मसाले वाली इसके लिए चिकन लिया है धुलावा मिर्ट मसाला अमचूर पौर्डर चाट मसाला और य यह गरम मसाला है सौफ धनिया और लहसुन अद्रग का पेस्ट दहीली है और यह दो घंटा बिगव हुए चावल आइए इसको शुरू करते हैं लहसुन अद्रग डाल दिया है पानी में सौरी सौफ धनिया पानी में रख दिया है नमक डाला है और इसमें चिकन जाए गए चिकन को धो लें अच्छे से बहुत अच्छी तरे से धोया है मैंने और इसको हम पकाएंगे एक प्याल डाल दी है रखली चौप की हुई इसको पकनी के लिए रख देंगे थोड़ा सा नमक भी डालेंगे इसमें और इसको मैं पकाऊँगी जब तक चिकन गल जाए यह चिकन गल गया है अच्छे से पक गया है सौम धनिय का माशाला कलर आ गया है पानी में खुश्बुदार पानी यह तैयार हो गया है इन बोटी को निकाल लेंगे हम मिक्सिंग बाउल में एक साइड प्रैंट्स जैसे के मैंने आपको बताया माशाला यूप साब बहुत खाने पीने के जाएकेदार खानों के शौकीन है तो यह हमसे नए नए चीज़े बनवाते हैं यह सब मसाले मैंने इसमें डाल दिये हैं थोड़ा सा रिपाइंड डाला है और इसको कर दिया है मिक्स एक साइड में एक प्याज ब्राउन कर लिए पहले प्याज को निकाल लिया है यह हमें उपर से डालने में काम आएगी अब उसी तेल में मैंने यह लहसे नद्रक का पेस्ट और गरम मसाला सब भून लिया है अच्छे से जो पानी हमने निकाला था सौफ धनिये का वो डाल देंगे बहुत आसान तरीके से यह मसाला बिर्यानी तयार हो गई है मशाला बहुत जायकेदार बहुत खुश्पुदार जब यह पानी गरम हो जाए इसमें मैंने यह चावल डाल दिये हैं और कुछ भी नहीं करना है बस अब इन चावलों को हम सीटी लगाएंगे शूटिंग के चक्कर में फ्रेण्स चीजें रह जाती है आगे पीछे हो जाती है दही रह गई थी हमारी धही भी हम इसमें मिक्स कर देंगे शूटिंग एडिटिंग जैसे आप जानते हैं फ्रैंट्स वीडियो में हो जाती हैं चीज़े और यह हो गई है चावल तैयार अब लेंगे हम वो चिकन जो हमने मसाला लगाया था और उपर से इसको टाल देंगे यह देखे हल्क असा इसको मिक्स कर देना है चावलो के अंदर माशाला बहुत आसान तरीके से और बहुत खुश्बुदार बिर्यानी यह बनी है उपर से डाल दिया है यह अचार हरे मिर्च वाला थोड़ा सा लिया है यह जर्दे का रंग है केवडे के साथ मिक्स किया है मैंने इसको खुश्बु बहुत अच्छी आती है इससे प्यास डाल दी है और थोड़ा सा पिसा हुआ गरम मसाला उपर से डाला है और बस बहुत आसान तरीके से तैयार है हमारी मसाला बिर्यानी बीना किसी चट्नी दही या किसी रायते के इसको बड़े जायके से खाई है माशाला सब ने अयूब साहब को यह बहुत पसंद आई है आप इसको एक बार जरूर ट्राइकरें आपके लाइक समय मिले इसी लिए तो हम वीडियो बनाते हैं यह रहसे पर आपको कैसी लगी मुझे जरूर बताएं और इसी तरह अपना प्यार बनाए रखें और खुश्बुदार बिर्यानी तैयार हो चुकी है माशाला अल्ला हाफिज